नमस्कार, आप देख रहे हैं धनगर शक्ति न्यूज़ यूपी पर आज के मुख्य समाचार मेरे साथ। सड़कों पर उतरे राष्ट्रीय लोकदल के कार्यकर्ता, उत्तर प्रदेश सरकार से की गन्ना मूल्य बढ़ाए जाने की मांग। बिजनौर में राष्ट्रीय लोकदल पार्टी के बैनर तले दर्जनों कार्यकर्ताओं और नेताओं ने इकट्ठा होकर गन्ना मूल्य घोषित कराए जाने व और गन्ने का पेमेंट चौदह दिन में कराए जाने की मांग को लेकर शहर भर में जुलूस निकालकर नारेबाजी करते हुए प्रदर्शन किया। लोकदल कार्यकर्ता हाथों में गन्ना लिए हुए थे। दरअसल राष्ट्रीय लोकदल के दर्जनों कार्यकर्ता और नेता इकट्ठा होकर गन्ना मूल्य घोषित किए जाने और गन्ना पेमेंट चौदह दिन में कराए जाने और नहीं होने पर ब्याज के की मांग को लेकर शहर भर में जोरदार प्रदर्शन किया। लोकदल कार्यकर्ताओं ने हाथों में गन्ना लेकर शहर भर में जुलूस की शक्ल में प्रदर्शन करते हुए जोरदार प्रदर्शन किया। सरकार से गन्ना मूल्य घोषित कराए जाने की मांग को लेकर जमकर नारेबाजी की। लोकदल कार्यकर्ताओं ने एक ज्ञापन मुख्यमंत्री के नाम प्रशासन को सौंपा। आप देख रहे हैं हमारे सहयोगी संवाददाता नीरज पाल की यह रिपोर्ट बिजनौर से।
गन्ने का भाव घोषित करो। जिंदाबाद। राष्ट्रीय लोकदल जिंदाबाद। जय चौधरी जिंदाबाद। जय चौधरी जिंदाबाद। गन्ने का भाव घोषित करो। गन्ने का भाव।
हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष चौधरी जयंत सिंह जी के आदेशानुसार आह्वान पे ये एक किसान संदेश अभियान चल रहा है। पिछले साल चुनाव होने की वजह से छब्बीस सितंबर को गन्ने का रेट घोषित हो गया था। इस बार आधा सीजन निकल चुका, किसान परेशान है, रोजाना गन्ना डाल रहे हैं लेकिन उसे पता नहीं उसके गन्ने का रेट का भाव क्या है। सरकार को जल्द से जल्द इस गन्ने का रेट घोषित करने के लिए ये आंदोलन राष्ट्रीय लोकदल चला रहा है। किसान अपने सब अपने इस पत्र के द्वारा मुख्यमंत्री जी को पत्र भेज रहे हैं कि गन्ने का रेट शीघ्र से शीघ्र घोषित हो। लाभकारी।